नमस्कार में डॉक्टर शालमी दाखेस उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाथ की अनुसार उत्तर प्रदेश में ना तो बेड की कमी है ना उक्सिजन की कमी है ना मेंटिलेटर की कमी है ना ही मेडिकल स्टाफ की कमी है और कोरोना के केस भी कम है नियंतरण में है और खबरदार अगर किसी ने कोई भी ध्रम फैलाने की कोशिश की तो उसको जेल में डाग दिया जाएगा बेचारे उतरप्रदेश के लोग डर गए सेहम गए कुछ एक ने आवार उठाने की कोशिश की तो उनको जेल में डाल दिया गया उन पर मुकदमे कर दिये गए जैसे कि आपको याद हो कि अमेठी में एक मुकदमा इस तरह का भी देखा गया था उन्होंने सोचल मीडिया पर अक्सिजन की मांग कर लेकिन अब जब गंगा में लाशे बह करके आ रही है तो वे चीक चीक करके कह रही है कि उत्तरप्रदेश में कुछ भी ठीक नहीं है और योगी आजित्यनाद जूट बोल रहे हैं उत्तरप्रदेश के अंदर स्वास्त सेवाएं वेंटिलेटर पर है क्योंकि आपने कभी स्वास्त सेवाओं के बारे में सोचा ही नहीं आपने स्वास्त सेवाओं का बजट कभी बढ़ाया ही नहीं राम की गंगा कभी भी इतनी मेली नहीं थी जितनी इस बाद भाजपा सरकार में हो गई है नदी के अंदर शव बहकर के आ रहे हैं कुटे उनको नोच रहे हैं गिद उपर से मंड़ा रहे हैं और इस पर भी आलम यह है कि यूपे वाले बोल रहे हैं कि नहीं नहीं यह हमारे हां की नहीं है यह बिहार की है बिहार वाले बोल रहे हैं कि नहीं यह हमारी नहीं है यह उत्तर परदेश से बहकर के आ रहे हैं सवाल यह नहीं है कि वो लाचे उत्तर परदेश की हैं या बिहार की हैं बहराल गंगा तो उत्तर प्रदेश से बिहार की तरफ ही बहती है। पहले सबसे पहले बारा शोग हमीद्पूर में देखे गए थे जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। उसके बाद बक्सर में देखे गए, फिर चप्रा में देखे गए और आज तो बल्या में भी मिरे हैं। आप कितना नकार लेंगे। चाहिए बिहार के हैं या उत्तर प्रदेश के हैं। लेकिन है तो भारतियों के और हिंदू भी है। आप तो बड़ा हिंदू राव का रोना गोते रहते हैं ना कि हिंदू राश्त, हिंदू राश्त अरे ये तो हिंदू। लोगों के पास आप अंतिम संस्कार के लिए भी पैसे नहीं हैं। लोग इतना डर गए हैं कि वो शवो को पानी में बहा रहे हैं। और योगी जी, क्या आपने कभी ये सोचा है, कि अगर कुम्ब लगाने से, कुम्ब के अंदर डूगिया लगाने से, जो लोग अपने अपने गाउं में वापिस गए हैं, उन लोगों ने कुरोना इतना फैलाया है, तो ये जो कुरोना से ग्रसित, जो शव हैं, पानी में आ जो गाउं, नदी के किनारे पर बसे हैं, उनके बारे में सोचा है, कि उनका क्या होगा, नहीं सोचा न, वो पानी कितना संक्रमित हो जाएगा, और ये जो कुटे, शवो को नोच रहे हैं, ये तो गाउं के अंदर भी जाएगे, ये जो कुरोना विस्वोट, कुम्ब की लेकिन आपको तो कोई फरक नहीं पड़ता है कुम्ब के बाद भी आपने यूपी में पंचाय चुनाओ करवा दिये जो की सोने पर सुहागा हो गया लेकिन योगी जी आप यह भूल गए कि जब ये जनता अपनी जान फतेली पर रट करके बोट डालने के लिए निकलती है तो आपको भी गाउं का दोरा करना चाहिए आपको उस स्थल का निरेक्शन करना चाहिए जहां पर ये लाशे बह करके आ रही है आप अपनी जुम्यवदारी से हाथ नहीं छुड़ा सकते है जनता ने जो आपको टेक्स का पैसा दिया है वे धार्मिक आयोजन करने के लिए नहीं दिया है वे भाजबा के कार्यले बनाले के लिए नहीं दिया है अपीद्यू उन्होंने ये पैसा स्वास्त सेवाओं के नाम कर दिया था कि उन्हें बेहतर स्वास्ट सेवाएं मिलें लेकिन आपने ऐसा कुछ भी नहीं किया है आने वाजे समय में ये जनता आपको बिल्कुल भी माफ नहीं करेगी और ये जो लाशे है ना ये जो चीक-चीक कर कह रहे हैं इनकी आवाज ऊपर जाएगी इस खबर को अभी लाइक करें शेर करें अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएगे